हेलो बच्चों, जेईई मेन की फॉर्म फिलिंग के अंदर काफ़ी सारे बच्चों को परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। जैसे बच्चों से बात होती है, कई बच्चे तो ऐसे हैं कि जो दिन में छः छः सात सात बार एप्लीकेशन फिल करने की कोशिश करते हैं, टाइम वेस्ट ही बच्चों का बहुत ज़्यादा हो रहा है। तो पहले तो मैं कहूँगा कि पैनिक ना करें, आप अकेले वो बच्चे नहीं जिसके साथ ऐसी परेशानियां हैं। ये परेशानियां मोस्टली आपके एंड पे नहीं है, एनटीए के एंड पे है। वो शायद इतना सारा लोड, ट्रैफिक लोड जो है वो उसे शायद मैनेज नहीं कर पाए। ठीक है, बस आप ये कोशिश करें कि बहुत ज़्यादा रीट्राई ना करें और पैनिक ना करें। ठीक है, ऐसा कुछ हो सकता है कि आपके एंड पे कुछ गलतियां, हम उनको भी हल्का फुल्का डिस्कस कर लेते हैं, बट जो गलतियां एनटीए के एंड पे वो मुझे लगता है कि वो तीन चार दिन में ठीक हो जाएंगी, आप थोड़ा रिलैक्स रहें। ठीक, सबसे पहले बेटा कई बच्चों के साथ ये दिक्कतें आ रही होंगी कि ना जब वो registration करते हैं उस टाइम पर ना पेज से अचानक से आउट हो जाते होंगे और जैसे वापस से री एंट्री मारने की कोशिश करते हैं तो री एंट्री नहीं हो पाती, और फ़ोन नंबर पर अगर ओटीपी मांगते हैं तो वो भी नहीं आता है, और वही फ़ोन नंबर और ईमेल आईडी से नया registration करते हैं तो वो ऐसा बोलता है कि यार ना ये वाला फ़ोन नंबर और ये वाला ईमेल आईडी तो पहले से रजिस्टर्ड है, मतलब ये वाला डिटेल्स हमारे पास पहले से है, इस पर कोई नया फॉर्म नहीं फिल हो सकता। ये बहुत सारे बच्चों के साथ हुआ है। ठीक है, क्वालिफिकेशन डिटेल वाला जो पेज था उसमें बार बार है ना, बार बार उसी पेज पे रीडायरेक्ट हो जाता है और जो इन्फॉर्मेशन अपने सेव की थी, मतलब इन्फॉर्मेशन में फिल की थी, वो सेव भी नहीं होती है। इसी तरह से एड्रेस इन्फॉर्मेशन वाले पेज के ऊपर भी बार बार उसी पेज पे रीडायरेक्ट होता रहता है और लूप में लगातार चलता रहता है कि बच्चों के साथ ऐसा हो रहा है। ठीक है, तो आप बार बार ट्राई नहीं करें, बाद में कभी ट्राई करें, उस टाइम लॉग आउट कर लें और बाद में ट्राई करें। कई बच्चों के साथ एजुकेशन डिटेल वाला जो पेज है वहाँ पर जैसे सेव एंड नेक्स्ट करते हैं तो वापस उसी पेज पे आता है और अगेन वही लूप में लगातार चलता रहता है और जो इन्फॉर्मेशन अपन ने सेव की थी वो इन्फॉर्मेशन वापस वहाँ से गायब हो जाती है। ठीक है, फोटो और सिग्नेचर अपलोड में कई लोगों को अगेन इशू आ रहा है। बेटा फोटो और सिग्नेचर में ध्यान रखें कि दोनों ही आपके बहुत ही क्लियर पिक्स होनी चाहिए, बहुत ही क्लियर पिक्स होनी चाहिए। और ध्यान रखें कि सिग्नेचर की जो साइज है वो 30 केबी से ऊपर नहीं होनी चाहिए और फोटो की जो साइज है बेटा वो 200 केबी से बड़ी नहीं होनी चाहिए और साफ साइजेस होनी चाहिए। ठीक है, इसमें अगर साइजेस में अगर कोई इशू है तो बड़ा अपनी सपोर्ट टीम को भी आप कॉल कर सकते हो, वो आपको बड़े आराम से उसके साइज वगैरह मैनेज करके दे देंगे। अपनी कॉम्पिटिशन सपोर्ट टीम है उनको आप कह सकते हो, वो आपकी हेल्प कर देंगे, ऑफकोर्स डे टाइम के अंदर, नाइट टाइम में नहीं। ठीक है, तो ये वाली अगर दिक्कत है तो ये बेटा आप अपने एंड पे सॉल्व कर लेना, ना एंड ना सॉल्व हो पाए तो अपनी टीम कंपटीशन की टेक टीम को बोल देना, वो कर देंगे डे टाइम में, मतलब 11 से लेकर शाम को 7 बजे तक तो कर ही देंगे। ठीक है, पेमेंट फेलियर बेटा कई बच्चों का आ रहा है बार बार, तो कई बच्चों के साथ तो ऐसा भी हुआ कि पेमेंट किया फेल हो गया लेकिन पैसे कट गए, तो मैं कहूंगा कि आप वापस से पेमेंट कर दो, उस टाइम पे ना करो तो बाद में कभी कर दो, एक घंटे बाद, दो घंटे बाद, जो आपका पहला वाला पेमेंट फेल हुआ था और उसके पैसे जो डिडक्ट हो गए थे वो आ जाएंगे। ठीक है, ऐसा हर साल होता है, मतलब कई बार हो जाता है ऐसा। ठीक है, तो वो पैसे आपके रिफंड हो जाएंगे, आप बाद में किसी और टाइम पे पेमेंट कर दीजिए। तो पेमेंट वाले में अगर इशू आ रहा है तो बड़ा आपको थोड़ा सा ये वाली रिस्क तो लेनी पड़ेगी कि आप वही पेमेंट वापस से करें बाद में। ठीक है, मेरे पास बड़ा कुछ पॉइंट्स हैं। पहली बात तो जो बच्चे फ़ोन से फिल कर रहे हैं बेटा वो फ़ोन से फिल ना करें, वो लैपटॉप से या डेस्कटॉप से फॉर्म को फिल करें। अगर आपके पास बेटा लेट से लैपटॉप और डेस्कटॉप नहीं तो आप जो नज़दीक का बेटा कोई फॉर्म फिलिंग सेंटर जैसे कियोस्क वगैरह लगे रहते हैं, जैसे मान लो कि बेटा कोई आस पड़ोस में कोई कंप्यूटर सेंटर वगैरह होते हैं, वहाँ जाके भी आप फिल करा सकते हो। हाँ, ये ज़रूर ध्यान रखें कि जो कंप्यूटर सेंटर वाला है वो कई बार ना अपना फ़ोन नंबर या अपना ईमेल आईडी डालता है, तो जो डिटेल्स हैं वो एक बार अपने अपने हिसाब से चेक करके करें अगर आप किसी और कहीं पर जाकर फॉर्म फिल करवा रहे हैं तो। जो आपका ब्राउज़र है, है ना, जो आपका इंटरनेट एक्सप्लोरर या फिर मोजिला फायरफॉक्स है, वो अपडेटेड वर्जन वाला ही होना चाहिए, जो लेटेस्ट है वो होना चाहिए, ठीक। जो भी कुकीज़ हैं उस आपके ब्राउज़र पर उनको आप डिलीट कर देना। राइट साइड में क्लिक करोगे तो वहाँ पर आपके क्लियर कुकीज़ वाला ऑप्शन आ जाएगा, तो उनको भी आप क्लियर कर देना। कोशिश करें कि रात को लेट नाइट भरें, मतलब 12 बजे के आसपास, 1 बजे के आसपास किसी दिन ऐसा कर लें। मतलब बहुत ज़्यादा दिन में 6-7 बार ट्राई करने से अच्छा है कि रात को नियरली 12-1 बजे के आसपास ट्राई कर लें, ट्रैफिक कम होगा, थोड़ा सा ईजी रहेगा, ठीक है। एक चीज़ और ट्राई कर सकते हो कि मतलब एप्पल के लैपटॉप से, मतलब मैकबुक वगैरह से ट्राई कर सकते हो। किसी के पास अगर मैकबुक वगैरह है, कोई दोस्त वोस्त है, उस, उसके मैकबुक से भी ट्राई कर सकते हो। तो इससे भी कई लोगों का फॉर्म फिलिंग बड़े आसानी से हो गया। तो थोड़ा सा जो अपना ब्राउज़र है वो चेंज करने से भी काफ़ी फ़र्क पड़ा है, ऑपरेटिंग सिस्टम चेंज करने से भी फ़र्क पड़ा है, ठीक है। तो जिन बच्चों का बड़ा अगर मान लो कि डेस्कटॉप से खूब ट्राई कर लिया और आस पड़ोस में कोई दोस्त वोस्त हो तो उसके मैकबुक से आप ट्राई कर सकते हो, और बाकी बेटा इन बातों का खास तौर से ध्यान रख सकते हो, ठीक है। सिग्नेचर वाली बात, फोटो वाली बात मैंने बोली दी है कि है ना, आप है ना इसके अंदर ध्यान रखें कि जो साइजेस हैं बेटा वो तीस के बी और दो सौ के बी से छोटे होने चाहिए, फोटो दो सौ के बी से छोटी और आपका सिग्नेचर तीस के बी से छोटा। और रात को लेट नाइट ट्राई करें और जो लेटेस्ट वर्जन ऑफ ब्राउज़र है वही यूज़ करें। इसके अलावा जैसे ना एनटीए को भी हम ऑफ कोर्स बार बार आज मतलब पूरे दिन से हमने कई बार कॉल किया कि ये वाली सारी प्रॉब्लम्स हैं, लेकिन उन्होंने एक बार भी फ़ोन नहीं उठाया और हमने मेल भी किया, उस मेल का भी किसी प्रकार का कोई रिप्लाई उनकी तरफ से नहीं था। आ, हो सकता है कि शायद उनके पास बहुत सारे फ़ोन आ रहे हों तो उन्होंने शायद फ़ोन उठाना बंद ही कर दिया होगा, इट मे बी पॉसिबल. हमने आज एक ट्वीट भी किया, मतलब एम टी सर ने एक ट्वीट भी किया है ना, लेट्स सी कि कैसा उसका रिस्पॉन्स रहता है, उनके पास बात पहुंचती नहीं पहुंचती। वो ट्वीट आप लोग भी देख सकते हो, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने उसका लिंक डाल रखा है, तो आप भी एक बार उस ट्वीट को लाइक और रीट्वीट कर देना, जिससे एटलीस्ट है ना, हमने क्योंकि टैग कर रखा है डी जी एन टी को उसके अंदर, तो आप है ना उनके तक शायद बात पहुंच जाएगी, तो वो मेरे ख्याल से इसको थोड़ा सा ठीक कर देंगे। और हो सकता है कि जो एंड जो फॉर्म फिलिंग की जो डेट है उसको थर्टीएथ नवंबर से बढ़ा भी दें, ठीक है। तो वो भी करके देख लेना अगर टाइम हो तो, ठीक। बाकी मेरे ख्याल से इतना कोई पैनिक वाली बात नहीं, छोटी मोटी बातें हो जाती हैं, ठीक। और हल्का सा इस बार थोड़ा सा पैनिक ज़्यादा रहा है, वेबसाइट में दिक्कत ज़्यादा रही है, लेकिन ये आपके एंड से इतना ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है, तो रिलैक्स रहें, कूल रहें, ठीक है। पढ़ाई लिखाई पे ध्यान दें, ठीक है, सब ठीक हो जाएगा। खुश रहें, मस्त रहें, बाय।